भ्रमर गीत सार में संकलित महाकवि सूरदास के पदों की व्याख्या हम पढ़ रहे हैं। पद देखिए। ऊधो मन नहीं हाथ हमारे, रथ चढ़ाए हरि संग ले गए, मथुरा जबै सिधारे, नातरु कहा जोग हम छांडही, अति रुचि के तुम ल्याए, हम तो झकत श्याम की करनी, मन ले जोग पठाए, अजहू मन अपनो हम पावें, तुम ते होए तो होए, सूर सपथ हमें कोटि तिहारी, कहो करेंगी सोए। जैसा कि आपको विदित ही है कि यह उद्धव और गोपी संवाद चल रहा है। गोपियाँ बड़ी ही वाग विदग्धाएँ हैं। वे येन केन प्रकारेण ये चाहती है कि कृष्ण ब्रज में लौट आए वापस, और इसीलिए कभी वे उद्धव को उपालंभ देती हैं, कभी व्यंग्य करती हैं, कभी बुरा भला कहती हैं और कभी अनुनय विनय करती हैं, तो कभी विवशता जाहिर करती है। भ्रमर गीत के इस पद में भी गोपियों के मन की विवशता अभिव्यक्त हुई है। वे उद्धव को समझाने का प्रयत्न कर रही हैं कि मथुरा जाते समय कृष्ण हमारा मन भी अपने साथ ले गए हैं। हे उद्धव, हम क्या करें? हम तो तुम्हारी बात मानना चाहती हैं, किंतु चूंकि जो भी कार्य करना स्वीकार किया जाता है वह मन पर निर्भर करता है। यदि वे कृष्ण हमारा मन लौटा दें तो हम तुम्हारी अर्थात उद्धव की बात मानने को तत्पर हैं। इसी भाव की भूमिका पर गोपिकाएं कहती है कि हे उद्धव, हमारा मन हमारे वश में नहीं है। व्यंजना है कि हमारे मन पर हमारा कोई अधिकार नहीं रहा है, वह तो कृष्ण का हो गया है। मथुरा जाते समय श्री कृष्ण हमारे मन को भी रथ पर बिठाकर साथ ले गए। यदि ऐसा न होता तो हम तुम्हारी योग की बातों को बड़े प्रेम से स्वीकार कर लेती और अपना लेती। तुम ही सोचो कि यदि हमारे मन पर हमारा अधिकार होता तो हम तुम्हारे द्वारा दिए जा रहे योग को, जिसे तुम बड़ी रुचि से हमारे पास लाए हो, क्या छोड़ सकती थी? हम तो कृष्ण के उस व्यवहार पर झींक रही हैं कि उन्होंने हमारे मन को तो ले लिया, किंतु अब उसे वापस न करके बदले में हमारे पास योग भेजा है। बिना मन को वापस लिए, अर्थात मन को अपने पास पाए बिना क्या योग साधना को अपनाने पर जोर देना उचित है? क्योंकि योग का कार्य ही क्या है? इंद्रियों को, मन को वश में करना, और जब मन ही नहीं है तो किसको वश में करने की बात? गोपियों ने कहा कि हे उद्धव, तुम यदि थोड़ा सा भी प्रयास करो तो हमें अपना मन आज भी सहज ही में प्राप्त हो सकता है। योग साधना के लिए मन का साथ होना अत्यंत आवश्यक है। यदि मन ही नहीं है तो योग साधना कैसे की जाएगी? सूरदास कहते हैं कि गोपियों ने कहा कि हे उद्धव, हम तुम्हारी करोड़ों शपथ खाकर कहती हैं कि यदि हमारा मन हमारे पास वापस आ जाएगा या तुम प्रयास करके उसे वापस करा दोगे तो तुम जो भी कहोगे हम वह सबका सब स्वीकार कर लेंगी। अभिप्राय यह है कि कृष्ण के प्रेम में अनुरक्त हमारे मन को यदि वहाँ से हटाने में समर्थ हो जाओ तो हम प्रसन्नतापूर्वक तुम्हारे द्वारा दिए गए प्रत्येक उपदेश और आदेश को शिरोधार्य कर लेंगी। इस पद की प्रथम पंक्ति में मुहावरे का सार्थक प्रयोग हुआ है। तीसरी पंक्ति में तीखा व्यंग्य है और विपरीत लक्षणा का प्रयोग हुआ है और यहाँ गोपियों का वाग वैदग्ध्य देखते ही बनता है कि किस प्रकार वे उद्धव को निरुत्तर करती है और वे यह भी जानती हैं कि मन तब तक नहीं लौट सकता जब तक कृष्ण नहीं लौटेंगे। यदि मन लौटेगा तो कृष्ण भी लौट जाएँगे। दूसरा पद देखिए। ऊधो जाहु तुम्हें हम जाने, श्याम तुम्हें या नहीं पठाए, तुम हो बीच भुलाने। यहाँ वे बार बार उद्धव को मूर्ख भी साबित करती हैं। वो कहती हैं प्रस्तुत पद में गोपिकाएँ उद्धव से कह रही हैं कि हे उद्धव, तुम यहाँ से चले जाओ, अब हम तुम्हें और तुम्हारी इन बातों को, तुम्हारी स्थितियों को अच्छी तरह से समझ गई हैं। हमें ऐसा लगता है कि श्याम तुम्हें या नहीं पठाए, उस कृष्ण ने तुम्हें यहाँ हमें योग का उपदेश देने के लिए नहीं भेजा है, तुम्हें कहीं अन्यत्र जाना था, किंतु तुम अपनी अज्ञानतावश बीच में ही रास्ता भूलकर यहाँ आ गए हो। स्पष्ट व्यंजना है कि कृष्ण जैसे प्रेमी कभी ज्ञान का उपदेश देने के लिए और वहाँ से अपनी प्रियाओं के पास किसी व्यक्ति को नहीं भेज सकते। तुम निश्चय ही भटके हुए हो, भ्रमित मुसाफिर हो। इससे अधिक तुम्हारी मूर्खता का और क्या प्रमाण होगा कि ब्रजबासिन सो जोग कहत हो, बातहूँ कहत न जाने, कि तुम ब्रज की स्त्रियों से योग की बातें कर रहे हो। कहने का तात्पर्य यह है कि मनुष्य तो वह ज्ञानी होता है कि जो पात्र को देखकर, सोच समझकर, मनोविज्ञान समझकर अपनी बात कहता है, लेकिन तुम्हें तो यहाँ बात कहना भी नहीं आता, तुम्हें यह भी पता नहीं कि किस व्यक्ति के समक्ष क्या बात कही जानी चाहिए। बड़ लागे न विवेक तुम्हारो, ऐसे नए अयाने, हमसो कही लई सो कहीं के जिए गुनी लेहू अपाने। गोपियों ने कहा कि हे उद्धव, तुम हमसे योग की बातें करते हो, इससे ये प्रमाणित होता है कि तुम्हें उचित अनुचित का ज़रा भी ज्ञान नहीं है, तुम सही बात कहना भी नहीं जानते। तुम अपने मन से भले ही अपने आप को विवेकशील समझो, किंतु बड़ लागे न विवेक तुम्हारो, तुम्हारा विवेक हमें बड़ा नहीं लगता, विवेकशील नहीं लगते। हमारी दृष्टि में तो तुम ऐसे नए अयाने, तुम प्रथम दृष्टिया ही अज्ञानी हो। खैर, तुमने हमसे जो कुछ भी कहा वह हमने तो चुपचाप सुन लिया और सहन भी कर लिया, किंतु भ्रमवश किसी दूसरे से जो कृष्ण में अनुरक्त हो, उसको यह बात मत कह देना। हम सो कहीं सो लई सो सही के, तुमने जो कुछ कहा हमने तो इसलिए सह लिया कि तुम कृष्ण के मित्र हो, लेकिन जिए गुनी लेहू अपने अपने मन में इस बात को अच्छी तरह से सोच समझ कर देख लेना कि कह अबला कह दिशा दिगंबर, सम्मुख करो पहचाने कि कहाँ तो हम अबला स्त्रियाँ और कहाँ वस्त्रहीन योगी। तुम क्या इन दोनों को आमने सामने रखकर देख सकते हो, पहचान सकते हो? भाव यह है कि योगी और उसका योग उसी के अनुकूल होता है, न कि स्त्रियों के अनुकूल। साच कहो तुमको अपनी सो बूझती बात निदाने, सूर श्याम जब यहाँ पठाए तुम्हें पठाए तब ने कहूँ मुस्काने। अंत में गोपियाँ पूछती हैं आखिर में कि तुम सही सही उत्तर देना कि जब कृष्ण ने तुम्हें यहाँ भेजा था तब क्या कृष्ण थोड़ा भी मुस्काए थे? गोपियों के यह पूछने का अभिप्राय यह है कि यदि उस समय कृष्ण थोड़ा भी मुस्काए थे तो इससे स्पष्ट व्यंजित होता है कि उन्होंने उद्धव को मूर्ख बनाने के लिए और उनके ज्ञान गर्व को दूर करने के लिए ही ब्रज में भेजा होगा। इसके साथ ही कृष्ण का यह उद्देश्य भी रहा होगा कि उद्धव जैसा ज्ञानी यदि ब्रज प्रदेश में चला जाए तो थोड़ा बहुत प्रेम सीख जाएगा और प्रेम का मूल मंत्र सीख लेगा। इस पद में सीधे सीधे ढंग से गोपियों ने बड़ी चुटीली बातें कही हैं। पूरे पद में व्यंग्य स्पष्ट है। अंतिम पंक्ति में वह न केवल विशिष्ट है अपितु कलात्मक भी है। ऐसी अर्थगर्भित और साभिप्राय पंक्तियाँ सूर साहित्य के अतिरिक्त अन्यत्र दुर्लभ हैं। इस पद में गोपियों ने नारी स्वभाव की व्यंजना उनके बातचीत के ढंग से और बात बात पर कसम खाने की प्रवृत्ति से भी स्पष्ट किया है। गोपियों की विनोद प्रियता भी पद का मार्मिक अंश है। कह अबला कह दिशा दिगंबर में साभिप्राय विशेष्य का प्रयोग होने से परिकरांकुर अलंकार है। तब ने कहूँ मुस्काने में आंगिक चेष्टाओं से अभीष्टार्थ की अभिव्यक्ति में सूक्ष्म अलंकार है, अर्थात यहाँ पर व्यंजना बहुत ही तीखी है।